हेलो एंड welcome, मैं हूँ shagufta और आप देख रहे हैं my kitchen my dish. दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं Lucknowi स्टाइल chicken boti kebab. हमने इसे chicken से बनाया है, वैसे lucknow में इसे मटन और बीफ में बनाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं recipe. हमने इसके लिए ले लिया है आधा किलो Boneless Chicken और उसके छोटे-छोटे पीसेस काट दिए हैं। साथ ही इसमें ऐड करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और बाकी ट्रेडिशनल मसाले, धनिया, मिर्ची, ज़ीरा, काली मिर्च, Garam Masala Powder और नमक स्वादानुसार। तो ये सारी चीज़ों को ऐड करते टाइम हम आपको क्वांटिटी बताएंगे। ये तीन प्याज़ों को बारीक काट लिया है, ये एक प्याज को बिरयान के लिए, और ये दही है, आधा कप दही है और ऑयल को गर्म होने रख दिया है। इसे मस्टर्ड ऑयल में बनाने जा रहे हैं। तो मस्टर्ड ऑयल को एकदम ज़्यादा गर्म करना चाहिए जब तक उसमें से धुआं ना उठने लगे। जब धुआं उठने लगे तो आंच स्लो करें और उसके अंदर प्याज को डाल दें। बारीक कटी हुई प्याज को इसके अंदर सौटे करना है तीन मिनट तक। दो से तीन मिनट तक इसे सौटे करने के बाद इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे, क्योंकि इसे रेड नहीं करना है, ब्राउन नहीं करना है। तो ये तीन मिनट तक सौटे करने के बाद इसके अंदर ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट इसके अंदर बहुत अच्छा टेस्ट देता है, बहुत मायने रखता है, क्योंकि वो chicken से बना रहे हैं इसलिए उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ज़्यादा डाला है। अगर मटन में बनाते हैं तो कम डालते हैं। दो टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक चाय का चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चाय का चम्मच Garam Masala Powder और नमक स्वादानुसार। इन सारी चीज़ों को इसके अंदर ऐड कर दिया और अच्छी तरीके से मिलाएंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि पाउडर मसालों को पकने के लिए थोड़ा सा पानी होना ज़रूरी है। तो इन मसालों को अच्छी तरीके से भून लेना है। तो ये देखिए चार पाँच मिनट तक मसालों को अच्छी तरीके से भूना है और मसाले अच्छी तरीके से भून चुके हैं। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे ये घर की जमाई हुई ताज़ी दही, ये आधा कप है, इसे इसके अंदर मिला देंगे और इस दही को मिलाने के बाद भी इसे भूनेंगे। थोड़ी सी हरी मिर्चियाँ बारीक कटी हुई डालेंगे, इससे भी इसका अच्छा फ्लेवर आता है। तो इस इसे भी मिला लेंगे और अब इसके अंदर हम मसाले भुन जाने के बाद इसके अंदर ये chicken के छोटे पीसेस कटे हुए इसके अंदर ऐड करेंगे और इन्हें मसालों के साथ में भून लेंगे दो से तीन मिनट तक। दो से तीन मिनट तक इन्हें लगातार चलाते हुए भूनना है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जब पानी सूखा सूखा सा होने लगे तब।
क्योंकि मसाला पूरा अच्छी तरीके से भुना हुआ है। और इसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर एक मिनट पकाने के बाद इसे ढककर तीन चार मिनट तक पकाया। अब इसके अंदर ये Malai डाल देंगे। ताज़ी Malai है, आप चाहें अगर घर में ताज़ी Malai ना हो तो अमूल की क्रीम भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं Malai की जगह पे। और इसे भी मिक्स करेंगे और अब इसे लो आंच के ऊपर पकने देंगे। सब कुछ चेक कर लेंगे, नमक टेस्ट कर लेंगे और chicken को चेक कर लेंगे कि वो कितनी गली है। फिर भी इस chicken को इस इस स्टेज पर ढक के स्लो आंच पर पाँच मिनट तक पकाएंगे। और पाँच मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और अब ये देखिए chicken बहुत अच्छी तरीके से पक चुकी है, उसमें से उसका ऑयल सेपरेट होता हुआ दिख रहा है। इसके अंदर अब यहाँ पर ऐड करेंगे थोड़े से अदरक के जूलियन। अदरक के जूलियन का फ्लेवर भी इसके अंदर बहुत अच्छा लगता है। थोड़े से जूलियन हम garnishing के लिए बचा लेंगे। और ये पक के तैयार है। थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे, इसे ढक्कन लगाएंगे और इसे 10 से 15 मिनट तक स्टैंडिंग टाइम देंगे। गैस को ऑफ कर देंगे। तो ये देखिए गैस को ऑफ कर दिया था हमने। इसके साथ में कॉम्बिनेशन में बनाया है पुलाव और इसे पुलाव के साथ में सर्व करने जा रहे हैं। तो और इसे आप अगर चाहें तो दूसरे किसी भी चीज़ से गार्निश कर सकते हैं। हम अदरक के जूलियन, थोड़ी सी हरी मिर्ची की पीसेस और थोड़ी सी धनिया की पत्ती से सजाएंगे और राइस को हम सजाएंगे धनिया की पत्ती और बिरयान के प्याज के फ्लेक्स से। और ये ज़बरदस्त सी डिश बन के तैयार है। खाते ही एकदम देखते ही मुंह में से पानी आने वाला है। तो जब आप तो जब आप इसे बनाएं तो फ़ोटोज़ क्लिक करके मेरे इंस्टा और एफबी के पेज पर पोस्ट करें। और वीडियो मेरा पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Subscribe करना ना भूलें। Take a very good care of yourself and your family. Bye.